Hey guys, finally India में launch होने वाला है Xiaomi 14 आप सब को बता दूँ कि Xiaomi 14 जो है एक जबरदस कैमरे वाला smartphone हो सकता है ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें आपको new generation वाला Leica lens देखने को मिल रहा है जिसमें आप telephoto का experience काफी अच्छा ले सकते हो 115 degree ultra wide angle का experience काफी जबरदस ले सकते हो आप सब को मैं बता दूँ कि camera इसका 50 megapixel का triple camera देखने को मिलना है 50 megapixel प्लस 50 megapixel प्लस 50 megapixel प्लस 50 megapixel और front camera जो है आपको 32 megapixel देखने को मिलना है जिसमें आप 30 fps प्लस 60 fps की video recording कर सकते हैं वो भी आप 4K में कर सकते हैं तो भाई camera जो है इसका बहुत जबरदस रहने वाला है तो अगर camera purpose पे phone लेना चाते हो तो आप Xiaomi 14 को देख सकते हो आप बात कर लेते हैं इसके performance की तो guys camera ही नहीं performance भी बहुत अच्छी है इसमें आपको Snapdragon 8 Gen 3 का processor देखने को मिलना है जिसमें आप multitasking plus heavy resolution वाले game easily तरीके से खेल सकते हो guys इसके साथ आपको Xiaomi HyperOS भी जुड़ा हुआ है जिसमें आपको बहुत सारे अलेक features जो है देखने को मिलेंगे तो performance जो है Xiaomi 14 की बहुत जबरदस रहने वाली होई तो guys यहाँ पर सिफ camera और performance की बात नहीं करेंगे Xiaomi 14 की battery backup की भी बात कर लेते हैं तो guys इसमें 4610Ah की battery देखने को मिलेगी जिसको charge करने के लिए आपको 90W का charger मिलेगा और आप सब को बता दू कि इसमें 50W का wireless support भी है wireless charging भी जो है आप कर सकते हो अब guys आते हैं इसके main point पे कि guys इसकी क्या price इंडिया में रहने वाली है तो guys आप सब को बता दू कि Xiaomi 14 की जो इंडिया में price रहने वाली है वो रहेगी 49,990 रूपीज और guys यह base variant किया अब base variant है तो आपको बता दू कि RAM जो है configuration wise और अगर इसकी price 49,990 रूपीज आती है तो क्या यह 50,000 रूपी के range में अच्छा smartphone हो सकता है मुझे comment box में जरूर सबताना तो बसा आज के लिए अगर वीडियो चले वीडियो को like कर देना चलो को subscribe कर देना bell icon को press कर देना ताइक क्यों सो